स्पा की आड़ में सेक्स का कारोबार, रिहायशी इलाके में जिस्म की दुकान। दिल्ली के बाद ghaziabad में मचा कोहराम। क्या सेक्स कनेक्शन में धरी गई 10 spa girl? दिल्ली से सटे ghaziabad में 3 स्पा सेंटरों का पर्दाफाश हुआ है। छापेमारी में पाया कि यहां स्पा की आड़ में जिस्म फरोशी का कारोबार चल रहा था। पुलिस ने Spa Centre से करीब 19 लोगों को गिरफ्तार किया है। पुलिस को लगातार शिकायत मिल रही थी कि Indirapuram के राजहंस प्लाजा में Spa Centre के नाम पर देह व्यापार का धंधा चलाया जा रहा है, जिसके बाद यहां छापा मारा गया। इसी दौरान राजहंस प्लाजा के दूसरे और तीसरे फ्लोर पर स्थित मैपल स्पा और जन्नत Spa Centre पर भी अचानक छापेमारी की गई।
कल 5 तारीख को थाना Indirapuram के नीतिखंड चौकी में राजहंस प्लाजा के बारे में यह सूचना मिली कि यहाँ स्पा और मसाज सेंटर के नाम पर देह व्यापार चलाया जा रहा है। इसी सूचना के आधार पर राजहंस प्लाजा के सेकंड और थर्ड फ्लोर पर स्थित मैपल Spa Centre और जन्नत Spa Centre पर हमारी टीम के द्वारा रेड डाली गई। वहाँ पे कुछ लड़के और लड़कियाँ आपत्तिजनक अवस्था में मिले और उनके पास से ऐसे सामग्रियों की भी बरामदगी हुई जिनसे यह प्रमाणित हो रहा था कि यहाँ पर देह व्यापार चलाया जा रहा है। इन सभी लड़के लड़कियों को और इन स्पा सेंटर्स के मैनेजर्स और मालिकों को गिरफ्तार किया गया है और उन पर कानूनी कार्रवाई करके उनको जेल भेजा जा रहा है।
पुलिस को यहां युवक और युवतियां आपत्तिजनक हालत में मिले। पुलिस ने Spa Centre के मालिक को भी हिरासत में ले लिया है। अब इन सब पर कानूनी कार्रवाई करके जेल भेजा जा रहा है। लेकिन अब सवाल ये उठ रहा है कि ghaziabad के पौश इलाके में स्पा की आड़ में देह व्यापार का धंधा किसकी शह पर चल रहा है। दूसरा सवाल ये कि आखिर जिस्म फरोशी के इस धंधे में ये लड़कियां आती कहां से हैं। Navodaya Times के लिए करुणा ठाकुर के साथ धीरज शर्मा की रिपोर्ट, ghaziabad.